Hi my lovelies, welcome to my channel, कैसे हैं आप सब लोग, I hope you all are good and doing well So yes guys, आज के वीडियो में मैं आप लोग के साथ शेर कर रही हूँ SA skincare products, जो कि beginner friendly है क्योंकि काफी सारे requests मुझे ही आती है कि the SA products हम लोग के साथ शेर कीजिए जो हम, like teenagers, easily use कर सकें So, मुझे ऐसा लगता है कि यार, teenage में न, कहीं न, कहीं हमें लगता है कि यार, ये product हमने अप लगा लिया, react हो गया, skin खराब हो गई और in fact, हमारे parents हो भी हमें मना करते हैं कि Please, अपनी skin पे बहुत ज़्यादा चीजिए apply मत करो But, आज की वीडियो में, जो products मैं आप लोग के साथ share करने वाली हूँ They are tried and tested, मैंने use किये हैं और in fact, कुछ ऐसे products है, जिनको मैं अभी भी use कर रही हूँ Just because कि मेरा जो skin का type है, that is very much sensitive मैं बहुत ज़्यादा मतलब, जो जिन में बहुत chemical, chemical होते है उस तरह की products नहीं use कर सकती हूँ फटा-फट से मेरी skin react कर लेती है वीडियो teenagers के साथ साथ, उन लोगों के लिए भी काफी helpful रहेगा जिनकी skin का type बहुत ज़्यादा sensitive है So yeah, make sure कि अगर आपको वीडियो अच्छा लगे, आप लोग के लिए helpful रहे है तो please video को like जरूर से कीजिएगा और मेरी channel पे नए हो तो channel को subscribe करना बिल्कुल न भूले And yes, जितने भी products हैं, सबके links मैं आपको नीचे description box में provide कर दूँगी क्योंकि काफी बार ना video तो देख लेता है बट उनको समझ में नहीं आता है कि कहां से purchase करें यह product हमें कहां मिलेगा तो हमेशा आप video के description box को check कीजिए वहाँ पे आपको सारे products available रहेंगे So yeah, चलिए start करते हैं आज का हमारा बहुत interesting सा video Yes, जो first skincare product है That one is face wash हमेशा अपने face को clean कीजिए क्योंकि teenage में हम लोगों के बाते काफी सुनते हैं अपने face पे कोई face wash मत apply करो soap मत लगाओ ऐसा बिल्कुल नहीं है जब तक आप अपनी skin को clear नहीं करोगे oil, dirt, impurities को नहीं निकालोगे तब तक आप कुछ भी apply करो उसका कोई मतलब नहीं है आप just imagine करो कि एक burden है अगर आप वो बहुत oily है अगर आप उसको साबून से साफ नहीं करोगे तो you can imagine कि वो साफ होगा नहीं होगा इसलिए आपको बहुत mild सा एक face wash अपने skin पे ज़रूर से यूज़ करना चाहिए क्योंकि skin को clear रखना बहुत ज़ादा ज़रूरी है तो इसके लिए मैं आपको दो face wash recommend करूंगी first one is purifying neem face wash यह I think सब लोग यूज़ कर चुके होंगे और काफी लोगों का favorite होगा अभी भी यूज़ करते होंगे literally मेरे पास यह हमेशा रहता है मतलब मेरे bathroom में यह कभी खतम नहीं होता जासे ही खतम होता है मैं फिर से को प्री स्टॉक कर लेती हूँ क्योंकि यह जो face wash है यह basically acne prone skin के लिए काफी जादा अच्छा है और सबसे बड़ी बात कि बहुत अच्छे से clear करता है skin को मतलब आपको खुदको feel होगा कि yes हमारी skin अच्छे से clear हो गई है और teenagers के लिए तो सबसे best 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 face wash है अगर आपको कुछ भी नहीं समझ में आरा ना तो आप यह वाला जरूर से buy कर सकते हो and उसके बाद जो second option है that one is simple का यह refreshing facial wash सबसे important thing कि इसके अंदर किसी भी तरह का artificial perfume, color, chemical, soap, alcohol, fragrance इस तरह के कुछ भी chemical added नहीं है तो यह बहुत kind है skin को लेके तो आल लों की teenagers के लिए इसी तरह की products चाहिए जो skin को kind रखे बहुत harsh chemical आपकी skin tolerate बिलकुल नहीं कर पाएगी so yeah this is literally good face wash almost इस वीडियो में जितने भी products है मैं आपको under 500 ही बता रही हूँ क्योंकि teenagers के लिए थोड़ा सा ना money matter करती है so yes face wash में आप इन दोनों option में से कोई भी try कर सकते हो दोनों अपने आप में बहुत अच्छे है उसके बाद बारी आती है एक अच्छा सा toner लगाने की अब आप सोचते हो कि यह teenagers में हमको toner की क्या ज़रुरत है जिनको open pores होते है उनको requirement होती है toner basically आपकी skin का pH level अच्छे से maintain करके रखता है we all know कि जब भी आप face wash use करोगे आपकी skin से dirt निकलेगी oil निकलेगा तो जो dryness होती ही ना वो skin की थोड़ी थोड़ी रहती है तो एक अच्छा सा toner आप use कीजे ताकि आपका hydration आपका skin का pH level वापस से उसको मिल सके तो इसके लिए अगर आपको कोई ताम जहम में नहीं जाना है तो you can go for a rose water एंटी भी brand का आप rose water यूज कर सकते हो मेरे पास फिलाल अभी इदा natural wash का ये rose toner है काफी ज़्यादा अच्छा है इसके अंदर alcohol नहीं है, perfume नहीं है, preservative नहीं है, simply जो rose water होता ना वैसा है, and this is for all skin type, इसको आप ऐसे toner यूज कर सकते हो, और जब भी आप बाहर से आते हो, आपको लगता है कि face काफी ज़्यादा गंता हो रहा है, तो as a makeup remover जो होता है आपको spray करके और अच्छे से cotton से आपको clear करना होता है कभी-कभी face, तो वैसे भी आप इसको use कर सकते हो, तो काफी अच्छा option है, rose water में आप ये ज़रू try कीजिए, otherwise दाबर-बाबर के तो ये rose water होते है ना, उनमें लिखा नहीं रहता यार कि preservative है या नहीं है, but yes हमिशा ऐसे product use कीजिए, जिसके अंदर अच्छे से mention रहे कि क्या-क्या है और क्या नहीं है, teenagers हो या कोई भी हो यार, please ingredient list को जरूर से check कीजिए, and next option में मैं आपको दूँगी, Plum का ये green tea toner, ये भी alcohol free है and ये मुझे basically इतना ज़्यादा इसलिए पसंद है, क्योंकि ये acne brown skin के लिए काफी अच्छा work करता है क्योंकि teenagers में छोटे-छोटे से tiny worms की problem सबको होती है, hormones change होते है, हमारी lifestyle सब कुछ थोड़़़़़़़़ change होने लगता है तो इसके लिए आप ये वाला toner यूज़ कर सकते हो, face को अच्छा से hydrate रखेगा, pH level भी maintain करेगा और somehow आपकी जो acne related problem है, उस पे भी ये control करेगा उसके बाद बारी आती है, एक अच्छा सा moisturizer लगाने की, तो अभी आप बोलो कि इस serum क्यों हम यूज़ना करें, please trust me, serum लगारा बिल्कुल जरूरी नहीं होता है, अगर आपकी skin में problem है, आपको acne related problem है, आपको acne scars है, आपकी aging related problem start हो गई है, तब जाके आप अच्छा सा कोई serum यूज़ कीजिए, जैसा कि vitamin C, niacinamide, retinoil ये सब problematic area को cover करने के लिए होते हैं, ये essential नहीं है, आपकी skin care routine में आपको serum यूज़ करना बिल्कुल जरुवी नहीं है, यस अगर आपको pigmentation की problem है, acne scars है, तब आप vitamin C ले सकते हो, excess में oily skin है, आपकी acne scars है, तो आप niacinamide ले सकते हो, aging related problem है, जो कि teenagers में नहीं होती है, तो आप retinoil यूज़ कर सकते हो, तो यस serum को हम इस skincare routine से बिल्कुल exclude कर रहे हैं, हम अभी use करने वाले हैं, एक अच्छा सा moisturizer, and moisturizer के लिए आप ये वाला जरूर से try कर सकते हो, this is pond super light gel moisturizer, काफी अच्छा moisturizer है, hyaloneric acid and vitamin E के साथ आता है, hyaloneric acid आपकी skin से water level का balance बना के रखता है, आपकी skin को hydrate रखता है, vitamin E we all know की बहुत अच्छे level में antioxidant होते हैं, जो basically हमारी skin के लिए काफी जाजा अच्छे होते हैं, तो ये कुछ ना इस तरह का आपको gel consistency में मिलता है, काफी अच्छा moisturizer है, बहुत अच्छा result देता है और सबसे बड़ी बात की कम price का है, कम price में अगर आपको अच्छा सा moisturizer चाहिए ना, तो please इसको बिल्कुल skip मत करना skin पे बिल्कुल oilness भी नहीं छोड़ता है hydrate भी रखता है, soft and supple लगती है आपकी skin, बंद करके आप ये वाला moisturizer यूज़ कर सकते हो and trust me ज़रूरी नहीं है कि अगर आप skincare night gel basically ये ना night gel है, but मैं इसको day में भी यूज़ कर रही हूँ, काफी अच्छा है बहुत calming effect देता है skin को बहुत अच्छे से hydrate रखता है and इसकी consistency भी आपको काफी gel type की मिल जाती है say this, तो इसको लगाने के बाद एकदम soothing लग दी है आपकी skin hydrate लगती है और भी hyaluric acid है, aloe ver extract है काफी सारे humectants है जो basically आपकी skin के लिए काफी अच्छा काम करते है ये भी मेरा current favorite moisturizer है काफी जात अच्छा लगा मुझे ये वाला भी so ये moisturizer के लिए मैं आपको दो option दूँगी एक night में अगर आप कुछ लगा के सोना चाते हो तो आप ये वाला try कर सकते हो और दिन में आप ये वाला moisturizer लगा सकते हो and yes उसके बाद बारी आती है एक अच्छा से sunscreen यूज़ करनेगी trust me sunscreen में as such कोई भी option नहीं है जो beginner friendly हो but yes जो मेरे college time से मैं अभी तक यूज़ कर रहे हूँ that one is lotus का ये safe sun matte gel ये काफी अच्छा है बिल्कुल भी skin को react नहीं करता है formula भी इसका काफी जाधा soft है as this is chemical sunscreen but इसमें जो chemicals है ना वो काफी जाधा mild है तो skin को बिल्कुल भी react नहीं करेंगे and as अगर आपकी oily skin है super oily तो आप ये वाला जरूर से try कर सकते हो SPF 50 UV and UV भी दोनों लेज से आपको protection लेगा and this is PA++++ formula तो ये sunscreen काफी जाधा अच्छा है and next मैं आपको option दोगी Earth Rhythm का ये Ultra Defense SPF 50 वाला sunscreen ये भी काफी अच्छा है जो texture है ये आपको इस तरह का gel cream type का texture मिलता है ये भी skin के अदर काफी जल्दी से soak in हो जाता है and सबसे बड़ी बात कि इसके अदर sugar can derived है तो इस skin को बिल्कुल भी harm नहीं करता है अच्छा उताने skin को finish look देता है healthy लगती है आपकी skin तो इस तरह का sunscreen मतलब sunscreen में आपको दो option दोंगी अगर आप beginner हो अगर आप beginner नहीं हो तो मेरे channel पे already top 5 sunscreen top 5 moisturizer के videos हैं आप लोग जाके check out कर सकते हो वो videos आप लोग के लिए काफी जादा helpful रहेंगे one more thing guys जब भी आप sunscreen use करो make sure कि जब भी इसको remove करो आप अपना face wash करो double cleansing जरूर से करो just because कि sunscreen आपके face wash से नहीं निकलेगा वो आपके pores के अदर चला जाएगा और उसके बाद आपको acne अगरे हो सकते हैं तो हमें sunscreen यूज़ करने के बाद जब आप face wash करो एक अच्छा सा micellar water के true अपने face को पहले clean कर लो cotton wipe से so micellar cleansing water में आपको recommend करना चाहूंगी इन के लिए काफी ज़्यादा kind है and we all know कि simple's के products काफी ज़्यादा अच्छा आते हैं perfume color, harsh chemical, mineral oils इस तरह के मतलब कुछ भी chemical नहीं होते हैं तो यह micellar water आप use कर सकते हो makeup निकालने के लिए sunscreen निकालने के लिए बहर से आ रहे हो pollution है, dirt है, impurities है उसको आपको निकालना है तो just normal cotton wipe पे आप यह वाला micellar water लीजिए और अच्छे से face को clean कर लीजिए और उसके बाद अपना face wash आप कर सकते हो so yes teenagers के लिए बहुत ज़्यादा ताम जहम की नहीं है बहुत simple से skincare products मैंने आप लोग के साथ share किये है costly भी नहीं है, under 500 आपको सारे products में जाएंगे trust me, काफी ज़्यादा अच्छे है अगर आप confuse हो रहे हो कि teenagers हूँ मुझे कौन सा face wash, moisturizer, sunscreen कौन सा use करना चाहिए तो I am damn sure कि ये video आप locally बहुत helpful रहा होगा तो या अगर आपको अच्छा लगा है video तो like बटन पर जरूर से click कर दीजिए फटाफ़ट से, subscribe तो I know कि आप मेरे चैनल को कर चुके होंगे तो या description box को जरूर से एक बार check कर दीजिए सारे products मैंने आपको वहाँ पर provide कर दिये है so या thank you for watching this video guys मिलते हैं अगेन एक ने वीडियो के साथ तब तक के लिए ता तब बाई बाई